हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो का टॉपिक है इकतीस बाई छत्तीस HOUSE PLAN, जो कि वास्तु के हिसाब से होने वाला है। उससे पहले हम देख लेते हैं प्लॉट का जो साइज़ कुछ थोड़ा सा अजीब है। इसका लेफ्ट जो साइड है वो टेपर है और इसकी फ्रंट जो है, फ्रंट आपका वेस्ट है, ये उनतालीस फुट तीन इंच है और बैक जो है वो ईस्ट है, सैंतालीस फुट तीन इंच है। इस प्लॉट को हमने डिज़ाइन किया है इकतीस बाई छत्तीस में। ये क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से था और इसको हमने बनाया है ग्राउंड और फर्स्ट दोनों को हमने डिज़ाइन किया हुआ है। प्लस ये जो खाली पार्ट है इसको हमने एज अ मंदिर ट्रीट किया हुआ है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं कि प्लान को हमने किस तरीके से डिज़ाइन किया हुआ है। ये हमारा लेआउट प्लान है और हमने जिसके लिए डिज़ाइन किया वो मिस्टर कृति कुमार शाह हैं, फ्रॉम गुजरात, जामनगर से बिलोंग करते हैं। इनके लिए हमने इनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमने इनका प्लान डिज़ाइन किया। तो चलिए एक बार देखते हैं। यहाँ से हमारा एंट्री पैसेज है जो आपको अप्रॉक्सीमेट साढ़े चार फुट का मिल जाएगा। यहाँ पे आपको चार फुट दस इंच, साढ़े दस इंच दिख रहा है। यहीं से जो है लेफ्ट में जो है स्टेयर्स फर्स्ट फ्लोर के लिए जा रही है और इसी पैसेज में जो है आपका कॉमन एक टॉयलेट है जिसका साइज़ है आठ फुट बाय पाँच फुट सात इंच और यहाँ पे अटैच बाथरूम है जिसका साइज़ है आठ फुट बाय छः फुट। इसकी जो वेंटिलेशन की अगर मैं बात करूँ पीछे वाले की, तो इसकी हाइट, फ्लोर हाइट चेंज करके हम वेंटिलेशन कर सकते हैं या फिर क्रॉस वेंटिलेशन कर सकते हैं। ठीक है, मास्टर बेडरूम जो है चौदह बाई बारह का है। इसमें बेड, अलमारी और एल सी डी आपको मिल जाता है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे आपको बहुत बड़ा हॉल मिल जाता है पच्चीस बाई सत्रह का। और ये जो है ड्राइंग रूम में आपको डबल हाइट मिलता है जहाँ पे छत नहीं होगी। ये जो आपको क्रॉसिंग लाइन दिख रही है यहाँ पे छत नहीं होगी, इसको बोलते हैं डबल हाइट कटआउट। ठीक है, और ये अदर नॉर्थ ईस्ट में जो है हमने मंदिर दिया हुआ है जिसका साइज़ है आठ बाई आठ। और किचन की मैं बात करूँ तो ये आपका साइज़ है दस फुट बाई सात फुट सात इंच का। यहाँ पे एक छोटा सा वॉशिंग एरिया हमने दिया हुआ है जहाँ पे बर्तन वगैरह धो सकते हैं, या फिर अगर आप वॉशिंग मशीन भी रखना चाहें तो रख सकते हैं। बर्तन धोने के लिए यहाँ पे सिंक दिया हुआ है। स्टोरेज की अगर मैं बात करूँ, दस बाई चार फुट नौ इंच का स्टोरेज है जो काफ़ी अच्छा साइज़ है। एक बार इसके कॉलम की अगर मैं बात करूँ तो कॉलम का साइज़ जो है नौ बाई पंद्रह का है। कैसे कैसे कनेक्ट हो रहा है वो आप देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे फर्स्ट फ्लोर की। फर्स्ट फ्लोर को हमने दो बेडरूम सेट के हिसाब से डिज़ाइन किया हुआ है, ये एज़ पर क्लाइंट रिक्वायरमेंट।
ये जो हमारा पैसेज था, ये पैसेज एज पर एग्जिस्टिंग ही रहेगा और ये बालकनी से कनेक्टेड होगा। स्टेयर्स एज पर एग्जिस्टिंग होगी। प्लस हमारा यहाँ पे चार फुट का जो है पैसेज मिलेगा, वो इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पे कटआउट दिया हुआ है काफ़ी बड़ा डबल हाइट के लिए। यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर की छत होगी और ये पैसेज जो है किचन के ऊपर हमने रूम बनाया है, बेडरूम टू, जिसका साइज़ है बारह बाई दस का। ये बेडरूम हम किसी सिंगल पर्सन को दे सकते हैं, अगर मैरिड पर्सन को अगर देना है तो वो गलत होगा। सिंगल पर्सन को के लिए थोड़ा बहुत सूट करेगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट सही नहीं है यहाँ पे बेडरूम, लेकिन और कहीं ऑप्शन नहीं बन रहा था, इस वजह से हमें यहाँ पे देना पड़ा। यहाँ पे एक टॉयलेट दे दिया हमने स्टोरेज के ऊपर। ये सिर्फ आपका एज ए बाथरूम ट्रीट होगा, इसमें डब्ल्यू सी हमने नहीं रखा है। और जो नीचे ग्राउंड फ्लोर पे बाथरूम्स हैं उसके हिसाब से आपके दो बाथरूम यहाँ पे बन जाते हैं। मास्टर बेडरूम का साइज़ जो है चौदह बाई बारह का ही रहेगा और इसको यहाँ से बालकनी मिल जाती है। आप चाहें तो इस साइड भी बालकनी रख सकते हैं अपने हिसाब से, क्योंकि ये प्लॉट तीन साइड से ओपन है। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होंगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।